जी हाँ नेहा ककड की सौतन रह चुकी है सौंदर्या शर्मा कैसे चलिए आपको ये बताते हैं विल आप शालीन भनाट और टीना दत्ता को गौतम विज से हिमान शकोली के बारे में यानि नेहा ककड के पास्ट उनके एक्स के बारे में बात करते सुन चुके हैं आप सुन चुके हैं कि सौंदर्या ने गौतम से कहा कि जब मैंने हिमान्श के बारे में तुम्हें खुद बताया तो तुमने टीना और शालीन से इस बारे में बात क्यूं की वेल आपको बता दें कि 2017 में फिल्म राची डायरीज में एक साथ नजर आये थे सौंदर्या और हिमान्श सौंदर्या और हिमान्श ने इस फिल्म में लीड किरदार निभाय थे वहीं 2017 से लेकर 2020 तक इन्हें अकसर एक साथ पार्टी करते स्पॉट किया गया था दोनों को आखरी बार 2020 में मुंबई एरपॉर्ट पर देखा गया हाला कि 2020 के बाद दोनों एक साथ दिखाई नहीं द सौंदर्या शर्मा की पूरी लोयालिटी गौतम विज़ की तरफ है अब देखना यह है कि क्या घर से बाहर आने के बाद भी सौंदर्या और गौतम का रिष्टा यूहीं बरकरार रहता है देखना यह है कि क्या वो प्यार जिसे यह घर के अंदर साबित करने की कोशिश कर अब देखने वो घर के बाहर टिक पाता है लेट्स जिस्वेट अनवाच फाइनल काट निवस्टेस्क कि अ कि कि कि